नमस्कार श्वागत है आप सभी का केनियोज इंडिया के खास कारीक्रम मंथन में और मैं हूँ आपके साथ गरिमा वाजपई आज मंथन में एक ऐसे मुद्दे पर बात होगी जो आप से जुड़ा है जो हमसे जुड़ा है जो माननीओं से जुड़ा है लोक टंतर का मंदर जहां आम लोगों के हितों की बात होती है आम जनता से जुड़े हर मुद्दे पर सांसदों के द्वारा बात रखी जाती है वहां बीते गुरुवार को कुछ ऐसा हुआ है जिससे देश की सियासत गर्मा गई है नई संसत के स्पेशल सेशन के दौरान बीज़पी के सांसत रमेश बिदोडी के जबान से कुछ ऐसे शब्द निकले जिससे सब्ध समाज में स्विकारा नहीं जा सकता सत्ता परासीन भारती और जनता पाटी के वरिश्च सांसद रमेश बिधोरी ने बिजपी सांसद को भरी सभा में उग्रवादी और आतंकवादी तक कह दिया बसपा मुस्लिम सांसद दानिश अली को अपशब्दों और आपतिजनक विवहार किये जाने पर जिस तरीके से कारिवाई की अब उन्होंने मांग की है ये बड़ी बात है बिधोरी द्वारा की गई सांप्रदाएक कमेंट से आक्रोशत वपक्षी सांसदों ने लोकसभाद्यक्ष और सरकार पर भीदभाव का भी आरोप लगा दिया वपक्ष ने आरोपी बिजपी सांसद को सस्पेंट करने या उसे गिरफतार करने तक की मांग कर दी है आन सबके बीच ये बड़ा सवाल है कि आखिर भरी संसद में एक सांसद को आतंकवादी, उगरवादी या मुला आतंकवादी है जैसे शब्द कहने के हम्मत आखिर लोगों में कहां से आती है जिस संसद में वेल के अंदर जाने पर संसदों को सत्र से निस्काशत कर दिया जाता हो, वहां भले ऐसे शब्दों का अस्तमाल करने वाले संसद को सर्फ चेतावनी क्यों दी गई, ये बड़ा मुत्दा है लोक तंतर एक मंदर है, हम लोक तंतर की संवधान की पूजा करते हैं, ये वो जगा है जहां हमारे आपके हित की बात होती है फिर आखिर उस जगा पर उस पवित्र जगा पर जिसकी हम पूजा करते हैं जिसे हम मंदर कहते हैं वहाँ गाली जैसे ऐसे शब्दों का इस्तिमाल ये माननिय लोग कैसे कर सकते हैं ये एक बड़ा सवाल है लोग तंतर को मंदर कहा जाता है मैं बार बार कह रही हूँ और इस मंदर में जिन शब्दों का इस्तिमाल किया उन शब्दों को मैं यहाँ पर बैठ कर आपको बटा भी नहीं सकती मैं आपको दिखाऊंगे एक रिपोर्ट इस रिपोर्ट के जरिये देखे कि किस तरीके से लोक तंत्र के मंदर में नई संसद में ऐसे शब्दों का स्तमाल हुआ है यह रिपोर्ट देखे है जी डानिश अली जी प्लीज सिलाँ ओय ओय उग्रवादी ए उग्रवादी बीच में मत बोलना यह आतंकवादी उग्रवादी है यह मुल्ला आतंकवादी है असकी बात नोट करते रहना अभी बाहर देख लूँगा इस मुल्ले को ये शब्द केंद्र की सत्ता परासीन भारतिय और ज्वंतापाटी की वरिष्ठ सांसद रमेश विधूरी के है शिरिमान जी संसद में दक्षन दली का प्रतनिधित्व करते हैं जिस तरह के सड़ा शाप शब्दों का उन्होंने लोकसभा में इस्तिमाल किया और उसे सुनकर पूर्व केंद्रिया मंतरी हर्शवर्धन ने मुस्कान बिखेरी ये तस्वीर देश को शर्मसार करने वाली है बीजेपी समर्थक ने तो चुपपी साध रखी है लेकिन विपक्ष के कई नेताओं और आम लोगों ने एक सांसत के मुह से ऐसे अपशब्द सुनकर अपना मथा पकड़ लिया है प्रधान मंतरी नरिंद्र मूदी और भाजपा के जाधा तरनीता बात-बात पर जिस लोकतंत के मंदिर की बात करते हैं वही पर उन्ही के एक सांसत किस तरह के शब्दों का इस्तिमाल कर रहे थे ये सोचने वाली बात है अगर जाता है तो देश के प्रधान मंतरी को जाता है अधीर रंजन जी अभी शर्म जा रहे थे निश्पढ़ रहे थे उन्हीं निश्पढ़ रहे थे उन्हीं सापिशतर से लेकरा पिसर इसकी बात पर देखो इस बुले को राज्यसभा सांसत प्रियंका चतुर्वेदी ने विधोडी की संबोधन का एक हिस्ता शेर करते हुए लिखा कोई शर्म नहीं बची है बाद में राजनाज सिंग को खेच जताना पड़ा कॉंग्रेस और आपने ट्विट कर प्रधान मंतरी मोधी पर निशान अस्ताधा है कि अम्रोहा की लोगसभा सांसत दानिश अली को हाजपा के रमेश विधोडी ने कटवा, उग्रवादी, आतंगवादी जैसे शब्दों का जो लोगसभा में शब्द बोले नहीं जा सकते उसका इस्तमाल किया मैं पूछना चाहता हूँ नरेंदर मोधी जी से क्या नरेंदर मोधी जी लोगसभा के अंदर आतंगवादियों के साथ बैठते हैं क्या आतंगवादी लोगसभा में आ सकते हैं जिस पिरकार से रमेश विधुडी ने एक लोगसभा के सांसद के लिए भाशा का इस्तमाल किया वो बहुती उस साबित हो गया कि भारती जंता पार्टी लुचों की गुंडों की और सलक्षाप निताओं की पार्टी मुझे लगता है रमेश विधुडी ने जैसे बोला अब उनको भाशपा की सरकार केंदर में मंत्री बना देगी लेकिन संसद में ये दिन काला दिन था इस तरीखे की भाशा के बाद लोगसभा की स्पीकर ने उनको सिर्फ एक बार्निंग देके छोड़ दिया ये बहुती काला दिन है हम इसकी कड़ी निन दाता है बहुजन समाज पार्टी की संसद दानिश अली ने अपने खिलाफ वीजेपी, एमपी, रमेश पिधोडी की संसद में अमरियादित टिपड़ी को लेकर लोगसभा स्पीकर उम्बर्ला को शुक्रवार को लेटर लिखा उन्होंने इसमें लिखा कि मामले को विशेशादिकार समीती को भीजा जाए इसके साथ ही बियस्पी निता दानिश अली ने ब्यान पर कड़ी आपत्ती भी जताई है व्यक्ति की इस्थिति आज इस देश में यह है तो एक काम आदमी के इस्थिति क्या होगी इस सदन को भी छोड़ने पर विचार कर रहा हूँ उन्होंने सोशल मीडिया पर लिखा क्या RSS की शाखाओ और नरेंद्र मोदी जी की प्रयोकशाला में यही सिखाया जाता है आपका कैडर जब एक चुने हुए सांसद को भरी संसद में जैसे शब्दों से अपमानित करने में कोई कसर नहीं छोड़ता तो वो आम मुसलमानों के साथ भला क्या करता होगा यह सोच कर भी रोह काप जाती है संसद के अंदर दानिश अली को लेकर की गई टिपड़ी को लेकर मायावती ने भी संसद रमेश बिधोडी पर हमला बोला भुजन समाज पार्टी के अध्यक्ष मायावती ने ट्विट करते हुए लिखा दिल्ली से भाजपा सांसद द्वारा बियस्पी सांसद श्रीदानिश अली के खिलाब सदन में आपत्ति जनक टिपड़ी कोहना के स्पीकर ने रिकॉर्ड से हटा कर उन्हें चेतावनी भी दी है और वरिष्ठ मंत्री ने सदन में माफी मांगी लेकिन पार्टी के द्वारा इनके विरुद्ध अभी तक संचित कारिवाई नहीं करना दुखद और दुर्भा के पूर्ण है लोगसभा अध्यक्ष ओम्बिर्ला ने सदन में भाजपा तदस से रमेश विधूरी की आपत्ति चुनक ब्यानों को कमभीता से लेते हुए शुक्रवार को उन्हें भविष्च में इस तरह के विभाद पर कड़ी आपत्ति जुदाई है लोगसभा अध्यक्ष ने भाजपा नेता को भविष्च में इस तरह का विभार तोराय जुआने पर कड़ी कारिवाई की चेतावनी दी है लेकिन इन सब के बीच सवाल ये है कि लोकतंत्र के मंदर में आखिर सड़क छाप भाशा का इस्तमाल क्यों किया गया एक संसद के द्वारा संसद में दूसरे संसद को लेकर ऐसे आप शप्तों के इस्तमाल आखिर क्यों भरी संसद में एक संसद को आतंकवादी उगरवादी है मुल्ला आतंकवादी जैसे शप्तों को कहने की हिम्मत भला कहां से आती है जिस संसद में वेल के अंदर आने पर संसदों को सत्र से निश्काशित कर दिया जाता है वहाँ भला ऐसे शब्तों को इस्तिमाल करने वाले संसद को सिर्फ चितावनी क्यूं Special Desk, Knews India जिस संसद में आज इसे मुद्दे पर होगी विस्तार से बाचीत कास मैमानों का पैनल हमारे साथ में जुड़ चुका है आपको उनसे हम रुबरू करवाते हैं अनिल शुकल वारसी जी हमारे साथ में हैं पोरवसांसद रहे हैं और वΠीपी के ओरसे आज हमारे साथ में जुड़े हैं इसके साथ ही हमारे साथ में मनोश ध्यानी जी जोड़ चुके हैं इन शबदों को सुना उन शबदों को मैं तो अपनी जबान से यहांँ पर क्योंकि मैं सभी समाज में रहती हूं मैं सभी धर्मों का सम्मान करती हूं मेरे मित्र सभी धर्मों के लोग हैं मुझे लगता है कि आप इस बात से तकलुफ रखते होंगे कि आपके भी मित्र सभी धर्मों के लोग होंगे आपने सभी धर्मों के आसपास काम किया होगा क्यों कि आप पूर्विसांसद रहे हैं लेकिन आप मार्च बेज़ेपे की और से हमारे साथ में जुड़ें इसलिए मैं सबसे पहले आप से ही शुरुवात कर रहे हूं सर यह क्या है आप लोगतंतर को मंदर कहते हैं और मंदर में शब्दों को शब्दों छोड़िये इन गालियों का इस्तिमाल आपको ठीक लगा क्या और इसके लिए जितना भी इसको कंडेम किया जाए वो कम है और यही कारण है कि हमारे पार्टी के वरिष्ट नेता ने लोगसभा में खुच्छ हमा मागी और सारी बातों को रिकार्ट से हटा भी दिया गया है अनल जी क्या रिकार्ट से हटा देना ही सब कुछ हो जाता है एक शक्स जो सांसद है जो सत्ता में है जो उस मंदर का सदस्य है जिसे लोगों ने वोट देकर सांसद बनाया है जिस पर विश्वास जताया है जिसे उस मं आपके माफी मांग लेने से खेजता देने से क्या उस शक्स का उस कम्यूटी का दर्ध कम हो जाएगा बताईंए आप करांड़ा unpl johncoalist है कि एक चीज है कि अगर रमेश बिधोड़ी ने कुछ कहा है और दानी चली को लेकर कहा है तो हमें उसको पूरे समाज के साथ दें जोड़ना चाहिए करेंगे क्या दानी चली के लिए उस तरीके के शब्दों का इस्तमाल किया जाना चाहिए दानी चली कौन है सर उसी मंदिर का सदस्के जहां पर आप बैठे हैं वहीं पर जहां पर रमेश बिधोड़ी बैठे हैं उसी जगा का वहीं चीज उतनी ही सम्मान जनक वह भी वेक्ति सब्सक्राइब करना चाहिए हम लोग करते भी है लेकिन इसको अगर रमेश की धूरी द्वारा उनको कुछ कहा गया है या उनके बीच में पहले से कहीं कोई टेंसन था तो इस तरह का जो बाता का इस्तेमाल किया है क्या वात समाच के साथ उसको जोड़न नहीं जोड़ना तक धाने घाने की बाकिंवाज करें कॉछह फुक्सिा यानि आप जो बात कहे रहे हैं मैं मंफी चाहती हूं किमावाज को बार बार टोveck रही हूं लेकिन आप पेष़ कर सकते हैं वहां पर बैठकर संसद के भीतर वहों लोग्तंतर का मंदिर हैं यह मैं नहीं या आप भी कहते हैं वहाँ पर जनता की बात होनी चाहिए ना कि हमारी या आपकी अव्यक्तिकत कोई टिपड़ी आपके एक सांसत की ओर से धमकी दी जा रही है कि बाहर देख लूँगा जाती सूचक शब्दों का इस्तमाल किया जा रहा है और बात सिर्फ उस व्यक्तिकी न भी हुई ओम बिर्ला जी का कहना है कि ऐसी कारवाइद दोबारा ना की जाए नहीं तो एक्शन लिया जाएगा यानि इस बार साफ है दोबारा ना की जाए से मतलब साफ हो गया कि आप ने इस बार उनको माफ कर दिया अब दोबारा किये जाने का इंतजार करें कि भाई हमारी चर्चा में चुराक जी जिन शब्दों का इस्तेमाल हुआ ये शर्मनाक है मैं अपने जबान से उन शब्दों का इस्तेमाल मेरे इस कारेक्रम में बिल्कुल नहीं करूंगी और आप सब भी सम्मान जनक विक्ति हैं हमारे पैनल में भी सभी तरह के लोग बैठे सांसदों की सोच क्या है क्योंकि या तो वही निज़र आहा रहा न कि संसद नई सोच वही पो देखे यह जो आज एक बयान आया है यह दर्शाता है कि भाजपा के जो सांसद हैं उनके दिमाग में कितना जहर बहा हुआ है दो दिन पहले ब्रदान मंत्री बोलते हैं कि हमें मर्यादा रखनी है नई सांसत की और यह मर्यादा रखी जाती है जहां पर एक बार से जादा चुना हुआ सांसत जो है वो इस तरह की भाशा का प्रयोग करते हैं और उसके पीछे आपके दो क्याबिनेट मिनिस्टर होते हैं जो खस रहे हैं आप समझे कितना शर्मनाक है और कि क्या इक्जेमपल सेट कर रहे हैं आगे आने वरी जिनके लिए जो हमारी पहलवान बहने हैं वो सड़क पे बैठी कोई नहीं हुआ मोदी जी बिलकुल चुपो जाते हैं उनका पूरा का पूरा जो मंत्री मंडल हैं सब के सब चुपो जाते हैं किसी के मुझे एक आवाज नहीं निकलती है कि यह गलत है आज अगर आपने इस पीच में आता है आज आपके खिलाफ और होनी चाहिए उस पे हमारे सांसर अगर विरोध करते हैं तो हमें दो सेशन के लिए बाहर निकाल दिया जाता है हमारे निलंबत कर दिया जाता है दो सेशन के लिए आज इतना बड़ा वाक्यान हुआ यहां पर हेट स्पीच तक जाती कि यह क्यों किया एक्समाज आप क्या करेंगे जिस तरह की शबदावली यूज की गई है क्याidente है क्या उसको डालना सोच दाबी चहाइं उन के लिए जिस तरह के शब्द उनों ने यूज किये और उसके बाद जिस तरह का मोहा जिस तरह की हासी ठिठोले क्याबिनेट मिनिस्टर जो पूर्ट कैबिनेट मंत्री है वो लगा रहे थे वह वह चान्दी चौक जिसे एरिया से आते हैं वह एरिया से जहां पर हम सब लोग बाईयों की तरह रहते हैं कितना दुख़ दे लिए लेकिन सवाल यह कि क्या यह सफाई आम जनता को जो नुकसान हुआ है जो उसकी भावनाओं को ठेस पहुची है जो उस पूरे समुदाय को ठेस पहुची है क्या वो दूर हूपाएगी क्योंकि जिन चब्दों का इस्तम पांच सेकेंड वाल मैं यह कह रहा हूं कि किसी समुदाय को नहीं टार्गेट किया यह हमारे डेमोक्रेसी के मंदिर में जाकर पाप किया गया है मतलब आपने जो सड़क की भाशा होती है जो गली नुकड के बच्चे जैसे लड़ते हैं बच्चे तो ऐसे नहीं लड़ते ह गुंदे बदमाज जो होते हैं वैसी जो हरकते होती है आज इन्हों ने यह जाकर बल्कुल और सब्सक्रपड़ी बात है कि अभी अनल जी बीच को टेंशन हो लेकिन उस टेंशन को दूर करने के लिए आप लोक्तंतर के मंदर में संसत के बीतर जाकर आप सी तुतु मैं मैं सम्मान है उनको जोडते हैं चराक सेटी जी से हमने सुना अभी तमजीद आहमद जी के पास जाएंगे कॉंग्रेस पार्टी के पर वक्ता है तमजीद जी आपने सुना कि किस तरीके से आज जो पूरा वाक्या हुआ सभी को हैरान कर गया यह बहुत बड़ी बात है कि देख तो इनको फीता काटने के लिए बुलाया जाता है चीफ गेस्ट के तो और पर पिक आरेक्रिमों में आपको जाते नजर आएंगे इनकी और से ऐसी हरकते मैसेज कैसा क्या है संदेश कैसा क्या है आकर समाज को बहुत रंदेवाद आपका और सारे प्रेंडिक को मेरा नमस्कार जी जो आज रमेश पिदुड़ी जी ने जो बयान दिया है संसद के अंदर तो उन्होंने फिर्फ अपनी गरिमा नहीं गिराई बलकि पूरे संसद की गरिमा गिराई जिस तरीके उन्होंने यह बयान दिय है वह बहुत कंडेमनेबिल है भर्ष्क्रा करने लाइक है और मैं तो बड़ा अश्चर सेटीट हूँ कि अभी तक उन पर लोकसभाई स्पीकर ने कोई कारवाई तक नहीं है उनसे एक खेतावनी दी गई है संजे सिंग जी रागा चड़्दा जी और इस से बड़ी बात मे जाती है और कोई कारवाई के नाम पर अभी तक कोई कारवाई नहीं सिर्टावनी देने से काम कर जाएगा बलकुं यह बहुत ही दुखद है और बहुत भर्ष्ना करने लाइक है लेकिन इसका आपको दूसरा पहलु समझना पड़ेगा कि यह बयान दिया क्यों गया यह बय अभर्ष्पा सरकार महिला आरच्षर के बिल के नाम पर एक जो उन्होंने पूरा फिल्मी स्टाइल में जो लेके आए उसमों पूरी तरीके सा फेल हो गए तो आप अगर समझेंगे तो भर्ष्पा की राजनी थी कि यही कोनो ले दिया तो जब जब वो पूरी तरीके सा फ अच्छा आपको ऐसा लग रहा है कि यह पूरा का पूरा डाइवर्ट करने के लिए इस तरीके का बयान दिलवाए गया है टीक है लेकिन भाजपा ने अभी तक उनको पर कोई कारवाई नहीं की लोगसभा इस्पीकर ने अभी तक कोई कारवाई नहीं की बिलकुल सबसे पहले तो लोगसभा स्पीकर के उरसे एक्शन की उमीद जो है वो आम जनता को है कि आप इस समझ लिए कि जब अभी मैं आपका सुरू की जो रिपोर देख रहा था तो जो लोगसभाई स्पीकर के जो सदन में बैठे हुए तो समय इनके उपर संचालन की जिम्मेदारी थी वो मना दानिश अली को कर रहे थे कि आप अपने चेर पर बैठ जाएगे तो आपके आवास भी कट रही है तुम्सेट जी आपके पास लोटें नावेच शिकुसाब हमारे साथ में वरिष्ट पत्रकार हैं नावेच जी आप राजनतिक मुद्दों पर अच्छी जानकारी रखते हैं लेकिन इस पर मैं आपसे क्या ही सवाल पूछू आपने भी देखा होगा इस तरीके की भाशा का इस्तिमाल मतलब आम नुकड पर भी अब लोग इस तरीके की भाशा का इस्तिमाल नहीं करते हैं और इस तरीके की भाशा का इस्तिमाल किया गया है यह पूरी तरीके से शर्म उस दौरान इन चीजों को ध्यान रखे और ध्यान रखे वो हर धर्म के लोग क्योंकि जब राजनीती होती है तो धर्मों पर होती है अभी कॉंग्रेस प्रवक्ता है उन्होंने का कि देखें डाइवर्ट करने के लिए ऐसा ब्यान दिया गया मतलब राजनीती में कुछ भी राजनीती के लिए कुछ भी और अगर सबसे पहले अनिल जी की बात पर जाए अनिल जी कह रहे है कि आपसी कुछ विवाद हो सकता है क्या आपसी विवाद के लिए संसद बनाई गई है और यह नई संसद है यह विशेश सत्र है इसकी विशेशता का उत्सव मनाएंगे क्य मुझे लगता है कि यहां पर किसी एक समुदाय या दानिश अली का मामला नहीं है यहां पर पुरे देश शर्मसार हुआ है बलकुल और प्रधान मंत्री जी की छवी धूमिर हुई है भारती जनता पार्टी और एंडिये को बहुत बड़ा नुकसान भुआ है देश की जनता आहाथ हुई है आपने बात कहीं बहुत प्रभावशाली बात कहीं कि नई संसत नई बिल्डिंग नए इटों से और नई हवेदी से कोई फरक नहीं परता हम लोगों ने प्रधान मंत्री जी को 48 घंटे पहले सुना था और उन्होंने इस अं प्रधान मंत्री जब वो कहते हैं के संकट के टाइम में आप घंटी बजाओ तो वो घंटी बजाने लगता है इतनी दिवानगी उस प्रधान मंत्री की है जनता के बीच में क्या इतनी कमजोर प्रधान मंत्री हो गए है कि अपनी पार्टी अपनी सरकार के उनके मंत्री उनके सांसत भी उनकी बात मानने को तयार नहीं है कौन प्रधान मंत्री जो बयान दे चुके हैं जिनके बयान को कि दुनिया ने बड़ा सा रहाया था किस देश की जनता का कोई भी व्यक्ति किसी भी पिछड़े दलित, अल्थंक्यक वर्ग को अगर मारने की चीस्ता करता है तो वह आके मुझे मारे पहले, कुछी कमजोर पिछड़ा वर्ग, अल्थंक्यक वर्ग, हम उसको इज़त देते ह चाहते हैं, अगर उसको कोई कमजूर समझ के उसको गाली देता है, उसको मारने की कोशिच करता है, तो पहले वो मुझे आके मारे, यह बहुत बड़ा बयान था, इस बयान के बाद, उनके कैबनेट का हिस्सा, उनके सामने उस संसत में, जिस संसत की पवित्रता के कुछ घंट पुरा तेक भव संसत के लिए है, वस संसत जहां देश के अच्छे फैसले होंगे, जहां हमारे जन प्रतिनीदी, हमारे जन लिए की बाते करेंगे, जहां जन प्रतिनीदी, हमारे हिद के कानून बनाएंगे, उस संसत में 48 घंटे भी नहीं हुए, और गालम कालोश चुरू हो गया क्या सरकार का वखारी इतना कमजोर हो गया है वो सरकार जिसकी जो एक बड़े जीती नहीं एक सांसत और योगी सरकार के पात की सिर्फ दानिश अलीकी नहीं है येcat समुदाय की बात नहीं है बात इस बात की है कि भारती जन्ता पार्टी को ये विशेश सत्र रास्षी नहीं आ रहा है विशेश सत्र किसी विशेश परसित्यों में बुलाया जाता है माईला अरक्षण बिल लाने के लिए ये सत्र बुलाया गया जबकि ये पता था कि माईला अरक्षन विल अभी लागू होई ही नहीं सकता है जमीन पे उतर ही नहीं सकता है और उसके बात में जब बात निकली तो अरक्षन की बात निकल आई जातियों की बात निकल आई और सरकार बैक फुट पे आ गए उसका मुकाबला करी रही थी सरकार मोदी सरकार कि उन्हीं के ए बाथ प्रति का समार्थि जनता पार्टी का समर्थन करने वाजी हो या विरोती हो देश की जनता इसको स्विकार नहीं कर रहे हैं और किसी भी कीमत पर ऐसी चीजे स्विकार नहीं है वो खिसी भी धर्म को लेकर की जाएं किसी भी वेक्टी को लेकर की जाएं और कम से कम ऐसी जगहों की मर्यादा ऐसी जगहों की गर्यमा को बनाए रखिए जहां पर जिसकी हम पूझा करते हैं समवधान मानता है और लोक्तंतर को आपने मंदर कहा है और उसी मंदर में जाकर आप इस तरीकी की गालियां उसी सदस्य को दे रहे हैं जिसे जनता ने चुना है और मैं तो ये मानती हूँ कि ये अपमान सिर्फ उन लोगों का नहीं है जिन्नोंने दानिश अली को संसद बनाय है क्योंकि आपका संसद आपका चुना हुआ एक विक्ति ऐसी भाशा का स्तमाल करता है हो सकता है उनके संसदिया शेत्र से लोग हो जो मुस्लिम मित्र जिनके हो और क्या उन्हें ठेस नहीं पहुची होगी क्या उस शक्स को आज ठेस नहीं पहुची होगी जो भी मुस्लिम है क्योंकि जिस तरीके के शब्दों का अस्तमाल किया कि आप सबने सुना है मुझे लगता है उनको दोहराने की अब जरूरत नहीं है लेकिन बड़ा सवाल देखे पार्टी लाइन के लिहाज से आपने नावेज जी कई सारी बाते कही मनोश ध्यानी जी के पास समझाएंगी मनोश ध्यानी जी की बात को सुनते हैं लेकिन उससे पहले मन्थन में एक छोटे से ब्रेक के लिए रुक रहे हैं कहीं मचाएगा ब्रेक के बाद हमारी चर्चा जारी रहेगी हम बात करेंगी कि आखिर क्यूं ऐसे शब्दों पर सक्सिसक्त कारवाई नहीं हुई आखिर क् सक्त आक्शन नहीं लिया है वो लोगसभा के अध्यक्ष हो या पार्टी लाइन की ओर से हो अब सफाई देनी पड़ रही है उन लोगों को जिन लोगों ने पूरे वाक्ये पर मुस्कुराहटे दिखाई थी लेकिन सवाल की क्या ऐसे मामलू पर आपको मुस्कुराना चाह सवाल कि क्या ऐसे शब्दों का इस्तमाल आपको कभी भी करना चाहिए अरे संसत तो बहुत बड़ी चीज़ है हम संसत को मंदर मानते हैं लोगतंतर की हम पूजा करते हैं सवधान को हम पूछते हैं और वहां पर बैठ कर आप इस तरीके की चीज़ों का इस्तमाल करेंगे तो देश आपको कभी मी माफ नहीं करेंगा है हम बात कर रहे हैं उस बयान की जिसने देश भर में हाहा कार मचा दिया है वो बयान जो शर्मनाक है जिसकी हम नंदा करते हैं जिसकी देश नंदा कर रहा है ऐसी पर बात करने के लिए हमारे साथ में लगतार खास मैमानों का प समाल किया दाने शली खुद सांसद हैं अम्रोह से बियस्पी के अब ऐसे में सवाल उठता है कि देखे राजनितिक लिहाज से नावेश शिकोस आपने जो बाते कहीं यह बहुत आया मैं कि चुनाफ के लिहाज से एक बड़ा नुकसान बारती ज्वनता पार्टी के लिए हो सक क्या पहली बार में माफी मिल सकती है ऐसी चीज के लिए क्या इस जगहन ने बयान के लिए कि क्या ऐसे शब्दों के लिए माफी काफी है बताई आप कि अन्म्यूट कीज़े अन्म्यूट कीज़े मनोजी मनोजी आपके आवाज नहीं मिल रही है भारत की जो संसद है भारत की संसद भारत के लोगों का दोगतंत्र का प्रतिनित्जित्तों करता है और भारत के जो विभिन संसदिय शेत्र है वहां से पुए भेज की जनता भारत के संसदों को चुनकर भेजती है और वहां पर विधिक कानून बनाने के कारे किये जाते हैं और यही कारे महिला आरक्षण दिल को लेकर बुलाएगे विशेश शत्र का परियोजन भी है अब उसकी बहस में मैं आपको राज्य सभा में एक बहस चल रही थी और जिसमें लीडर ओप दी ओपोजिशन ने बजट ये प्राविधानों के करने के लिए पूरे के पूरे रिकॉर्ड बलके निर्मला सीता रमंजी और उनके पीच में कुछ नोग जोग भी हुई तो सदन पटल पे रखने का निर्देश दिया राज्य सभा में ही इस दहस के दोरा डिरेक्ट ओब्राइन जो पीमसी के सांसद हैं उनको अपनी स्पी उसमें तो उसको अथेंटिकेट करने की बात कही गई मैं कह रहा हूं कि लोग सभा के भीतर एक सांसद दूसरे सांसद को आतकवादी बाकी शब्द तो रिलीजियस हो सकते हैं उसका मनतव वोट बैंक पॉलिटिक से हो सकता है लेकिन अगर आतकवादी शब्द दूसरे सां बात के लिए अन्यता ऐसे सांसद को लोकाचार घंग करने के लिए मरियाती भशा के लिए मार्चिंग ओडर स्थे दिये जाने चीए तुरंत दे जाने कि यह भारत की संसद मैं पिछले दिनों भी कई बहसों में रहा हूं और तमाम विधायक और सांसत जिस तरीके का आच्रण कर रहे हैं उस पर मैं एक बात कहता हूं कि लोकाचार की दिरिष्टी से श्रीमत भागवत गीता में एक बात कही गई है बार बार मैं इसे पोर्ट करता हूं कि यह भगवान श्री कृष्ण अर्जुन को बता रहे हैं लोक उसका अनुसरण करते हैं जिसको परमाण के साथ कोई श्रेष्ट जन अपने आच्रण से इस्थापित करते हैं भारत का जो सांसद है वो कोई व्यक्ति नहीं है वो सडख शाप वेक्ति नहीं है उसके आच्रण में इस तरीके की स्थापना होनी चाहिए लोग उसका आच्रण करें भारत की संसत में ही जिसका अनुसरन भी किया रास्ट में और बलकि रास्ट में दाइक तो भी दिया अटन ब्यारी बाजबाई को पुजिन में होते हुए सहीं रास्ट में पुलने का मौका दिया सिर्फ उनकी भाषा के कारण तो जहां आज का जो संसद्य संसद्य इस्तर है भार्तिय जन्ता पाड़ी का गिरावासा लग रहा है वहां पर गड़करी जैसे लोग हैं आदर्णिया जिनको बोलने का मौका दियाजा सकता था राजनाथ सिंग्री जैसे हैं पड़े और भी करी हमारे उत्राखंट से रमेश को बिला निशन की है जो मर्यादित भाषाओं का परियोग करते हैं लेकिन पार्तिय जन्ता पार्टी ने जिस बैक्ती को दाइट तो दिया उसकी भाषा इतनी अमर्यादित होगी और उसके पीछे बैठे हुए जो कानून मंत्री और तमाम बि चोशे की ज़िए हम जलन है कि रहान है कि अब तक या नही hem लिखनय और आपने बहुत अच्छी बात कई मनूध की जिस तरीके से एक आफिर अचरण होना जहीं आपको पता होना चाहिए कि यह जगा पर बैठे उए और किस से किस तरह की बात कर रहे हैं और जब आपको माननी अमाना जाता हूँ आपके पीछे एक बड़ी जनता हो जिसने आप पर विश्वास दिखाया हो तब आपकी जिम्मदारी और जादा बढ़ जाती है खेर आपके पास लोटेंगे पूर्वल संसद हमारे साथ में पार्टी के नेटा हमारे प्रधान वंत्री जी नरेंद्र मोदी ने अभी जब नया सदन शुरू हुआ उन्होंने किस तरीके से सभी के चीजों को याद किया चाहे वो अटल जी का भाशन हो या मनमोहन सिंग की कुछ चीजे हो उन सब को भी उन्होंने सराहा है और उस जग शब्द कभी वापस लिए जा सकते हैं क्या यह घोर बेजती नहीं है उस जगह की क्या कभी भी आप चाहेंगे कि हमारी संसद में इस तरीके के बयान दिये गए हैं इस बात को कोई दोहराए इस बात को कभी याद किया जाए क्या आप ऐसी चीजों को कभी संजू कर रख सक कि अपनी ही सभी दलों के लोगों को उन्होंने सराहा मनमौहन सिंग का उन्होंने राम लिया और ऐसे मोके पर नई संसद नया सब विशेश सत्र उतसब मना रहे हैं आप महिला रक्षन का दूसरी और ऐसे शब्दों का इस्तिमाल कैसे बचाओ करिएगा सर आप कौन से शब लिए थोड़ा सा समय देदेगा बिल्कुल मैं कहना चाहता हूं कि जो कुछ भी हुआ वह बहुत है मर्यादित था उसको हाइली इटीज कंडर में और कहीं भी से उसको सही नहीं करता है लेकिन जहां तक बात रही एक कारवाई की तो मैं कहना चाहता हूं कि तुरत उस पे ह हमारे बरिष्ट नेता ने मानी राजना जी खेत प्रकट किया और उसको हमारे जो कहना मैं स्पीकर ने उनको टावनी भी दी और साथ-साथ पार्टी ने भी उनको सोक आज नोटिस दिया है ऐसा नहीं कि तुरत कारवाई नहीं की नहीं बिल्कुल आपकी पार्टी इसके सा है खराब लग्रें हम भी कहते हैं लेकिन अगर कोई मत्री कहता है जिस तरीके से उन्हों ने गालियों का प्रयों किया उसको भी तो सही नहीं कहा जा सकता है हमारा कई मतलब यह है कि आप जब इस तरह की बाते आप करते हैं जो लोग इस तरह की बाते करते हैं प्रियोग करना चाहिए और कारवाई गलत काम करता है और जो भी कुछित कारवाई हो उसमें हमारा कोई मैं उनका फेवर नहीं कर रहा हूं को लेकिन अनिल जी देखी बात याए है कि किसी को आप कुछ कह दी जे सक अथी करत वीड़े करति है अस जगह से अ संजर सिंग को पूरे संसद पूरे सत्र के लिए लंबत कर दिया आपने क्या लोगसभा स्पीकर को और हम अगर हम अगर साक्ट आक्शन की बात कह रहे हैं स्पीकर की और से तो उस बात पर मुझे लगता है कि आपको भी हमारे साथ खड़े होना चाहिए ऐसा नहीं है तो कि अ चिराग जी मैं आऊंगे आपके पास देखें मैंने नहीं कहा आपने राहूल गांधी की बात कहीं ठीक है आप उनके वेभार को लेकर जो एक्शन लिया जाना है लेकिन क्या कोई गलत कर रहा है तो आप दी गलत करने लग जाएंगे आप कह रहा है कि उकसाने वाले बहुत कि समास के साथ नहीं जूड़ सकते हैं क्यों नहीं सकते सर क्यों नहीं सकते हैं जो शब्द आपने बूले है यह अटंक वादी है या मुसलिम उगरवादी हो गये उनके साथ जोड़ के सकते क्यों नहीं two यह लागू हो जाता है क्यों नहीं लागू होता आतंकवादी कहा आप उसका बेस बताईए अभी मनोद जी ने कहा ना कि प्रोपर वहाँ पर चीजे बताइए किस में लूटते हैं आपके पास आपके पास कोई तर्क नहीं आज आज आप नावेज जी कुछ कहना चाहरे हैं वीश में नावेज जी चाहरा हूं मैं याद दिलाना चाहरा हूं इसके एतिहासी घटना को द्रस्टराश के सभा में दुशासर ने द्रॉबदी का चीर हरण किया था आज तक इस बात को लोग याद करते हैं उतका दुश परिराम भी जो कर रहे हैं कि वह थे लोगों ने अने जी अने जी डिसके बात में बिल्कुल बिल्कुल और जो लोग सर जुकाकर बैटेते हैं उनको हमारा नमन है उनको हम शुक्रिया अदा करते हैं कि कम से कम उन्होंने इस बात का लिहाज रखा उन्होंने संसत की गरिमा को समझा और समझा कि किस तरीके के शब्दों का इस्तमाल हो रहा है और विल्कुल ठीक का आपने नावेज जी कि जिस तरीके से द्रौपती का चीर हरण हुआ सभी सभा में बैठे लोग मौन रहे ये जादा शर् अब हरश्वाधन जी कुछ भी सफाय देले कोई भी बात कहले कुछ भी कहले कि उनके भी मुस्लिम में तरह नें जो सच है वो तस्वीरे सब कुछ बयान कर रही है अगर उन्हें आपती होती तो वह हैरानी बरा चेरा देखता लेकिन उनके मुस्कुराद बरा चेरा देश क इसका जवाब उनसे जुरूर लेगी लेकिन देखिए बडा सवाल यहाँ पर हम उमीड करते हैं, मैं बार बार कहते हूं मैं जब माननीया मांतें हैं, यह यहां पर हम पर हमारी आपके मुद्दों की बात होती है खेर नावेज जी आपने बहुत ही अच्छी बात थे यह बड़े अच्छे संदर्प से जोड़ने का भी प्रयास किया कि देखे इस तरीके से चीजे हुए और शान्ती रखी गई नावेज जी जो बात हम कह रहे हैं हम मान रहे हैं कि बीजेपी के सब को दुख है सबने खेद प्रकट कर लिया क्या इतना काफी है बार बार एक सवाल दोरा रही हूं और साथी लोग सभाई स्पीकर का आक्षन ना लेना सेफ और सेफ चेतावनी देकर छोड़ देना सबसे बड़ी समस्या देश को इस बात से है सबसे बड़ी जो टीस लिए आपका चुप रहना आपका गुसा नहों एक स्वाभाविक व्यक्ति जो होता है ना सामाजिक व्यक्ति जो होता है वैसे शब्दों को सुनकर सर प्रोधित हो जाता है और अनल जी यह भी कह रहे है कि इसको किसी भी कम्यूटी से नहीं जोड़ना चाहिए जो शब्द कि जन्ता पार्टी के साथ ही हमारे मित्र जो है इसका जो पॉलिटिकल पॉइंट रहा है पॉलिटिकल जो मुद्दे रहे हैं उसमें एक कौमन मुद्द रहा है और इसके जासत हेट स्पीच अब शब्द बोलने को लेकर भारत के कई बड़े नेताओं की सदस्ता गई है यहां तक राहूल गांदी भी काफी दिनों तक संसत के सदस्त नहीं रहे इस तरह तमाम नेता ऐसे हैं पिछले साल में एक रिकॉर्ड है हेट स्पीच को लेकर अफशब्दों को लेकर नफरत फैलाने को लेकर नेताओं बड़े बड़े नेताओं का सफाया साइड लाइन बिल्कुल हम कह सकते हैं कि पूरा का पूरा राजनितिक करियर तबाह हो क् हम लोग इस बात को हम अब तलब हमारा को बड़ा पसंद कर रहा था कि भार्ति देग्द्वर्ण पार्टि योगी मोधी सरकार जो है ज, ये बड़ा अच्छा फैसला हो रहा है कि कम से कम इससे ते रहा की कि कम होगी और इसको सिनिसला को अगर ऑगा सुन्दिश में दश्थ अगर कोई शक्स गलती कर रहा है तो आप सर क्या गलती को दोहराने लग जाएंगे आपको जनता ने आप पर विश्वास दिखा कर आपको सत्ता में लेकर आई है ताकि आप इन गलती को सुधारे आप जो गलती कर रहें उनको सजो दीजे और आप ये कहकर बच नहीं सकते कि उन्होंने कहा था तो हमने कह दिया तो कौनसी बड़ी बात हो गई ये कहना थीक है आपका अंट को च बनता है तो ऐसा कुछ नहीं है जिसने जो गल्ती की है उसको गल्ती की सजा मिलनी चाहिए ठीक है और मैमान एक अभी अभी हमारे साथ में जोड़े हैं विजेशंकर नायक जी हैं अमीट किरवादी है विजेशंकर जी बहुत स्वागत आपका आज के हमारी चर्चा में विजेशंकर जी आपने बयान सुना ही हुगा जब तरीके का बयान दिया किया यह देश भर में चर्चा का विश्य बन गया है राजनितिक लिहाज से भले ही यह अब राजनितिक बदलाव लेकर आए समीकर्णों को तोड मरोड दे बदलाव कर दे लेकिन देश की जनता को आहत हुआ है लेकिन आम जनता में अभी भी इस तरीके से भीदभाव नहीं आया है आम जनता अभी भी चाय के दुकान पर जब चाय पीती तो यह नहीं देखती कि यह किसकी दुकान है आम जनता अभी भी भायचारी पर चलती है और जो बयान दिया गया जिस तरीके से एक सांसद को एक स सब्सक्राइब करते हैं जो भारत कभी हिंदू मुस्लिम सीखिसाई सभी है भाई भाई का जो हम लोग नारा लगाया करते थे उस नारा में भारतिये जनता पार्टी ने कि आज संप्रदाई की करन करने का काम किया है जिसका ही नतीजा है कि आज जो अलबसंखक वर्ग के लोग हैं आज उनसे डरे हुए हैं वो कभी भी हेट की स्पिच दे सकते हैं और एक संसद की गरीमा भी गिरी है जो संसद में चौदा से पुर्व जो एक महौल बनता था संसद की गरीमा रहती थी वो गरीमा गिरी है और भारतिये जनता पार्टी हरे एक्षम है भोट की राजली और भोट का धुरूवी करन कैसे हो इस पर ज्यादा ध्यान देने का काम करने का काम अभी तक की है जिसका ही परिणाम है कि आज शंसद की गरीमा को इन्होंने ठेश पोचाया संसद के अंदर एक चुनवे हुए संसद को इन्होंने आन तक वादी बोलने का काम किया यह बहुत ही सर्म का भी से है और भारतिये जनता पाठी के लोगों को चुलू भर पानी में डूब कर मरना चाहिए ठीक है ठीक है सर आपके पास लोटेंगे मनुष धानी जी के पास जाएंगे ध्यानी जी हमने चर्चा इस ते रखी ताकि हम यह समझ सके कि आखिर ऐसे शब्दों का अस्तमाल क्यों किया जा रहा है क्यों हमारी भाशा शैली इस हद तक भगड़ चुकी है कि हम जगा तक का अक्षन हो आपको लगता है कि इस बात में हमारे इस मांग में देश के समांग में बीजपी को भी बराबर साथ देना चाहिए ताकि यह जो मैसेज उनका गया है ना पहली बात तो जो नुकसान बीजपी को पहुंचा है वो तभी पूरा हो सकता है जब उतना ही सक्ट तो विजनता पार्टि जिस राजिनीती का प्रतिल्य तो टो करती है उसमें बारबार की बात करती है परगु ह्ञाव करण train करना कर बात करती है अब मैं आपको बताओ कि परगुराम की प्रशोतम थे मादप्र रुसों में सबसे उत्तम जो वेस्टी है वह परगुराम-जी अगर उनकी संस्क्रिती और उनकी विरासत की बात करेंगे तो उसमें सब्वेता सौमेता प्रोहती शिष्टा चाहत दुरूं के परतियादर तब के परति प्रेम भाव और करुना दिखे गया तो वीरता का रस्वी उसमें मिलेगा और त्याक की भावना सबसे बड़ी उनके आच्रण में विलेगा उनके जो दूट जब रावन के दर्वार में गए चाहे अंगजी के चाहे अनवान जी गए अनवान जी तो खैट की रूप में नहीं गए तो सभी जगाओं पर मर्यादा देखे उन्होंने बहुत मर्यादित आच्रण इस्थापित किया कम से कम अग अगर्षा का परियोग है समान करना चाहिए शतुल तक का समान किया जाना चाहिए ऐसा भारतिय सेना के लेकिन हम आच्रण क्या कर रहे हैं आज और यही मैं देखा हूँ कि हमें दुख किस पातका होता है कि आज आज देश के एक कोने में कहीं पे मैलाओं को नगन करके घु परिया जाना चाहिए और यह पुरा देश कह रहा है कि आज निकाल बाहर किया जाना चाहिए जो सिस्टम को कचड़ा बनारें दिग्मत की तरह नहीं तरह नहीं देश भारत है और भारत की अगर हम बात करें तो भारत को बहुत मान स्वरुप परदान किया जाना चाहिए और भारत देश को संस्कृतिक देश मना जाता है भारत अपनी संस्कृति के लिए जाना जाता है अपनी बोलजाल की भाशा के लिए जाना जाता है और ऐसा माना जाता है कि यहां की लोग इस तरीके की चीज़ सब ही महानों का बहुत बहुत शुक्रिया आज के हमारी चर्चा में आने के लिए अपनी बात रखने के लिए तो मंथन में आज हम बात कर रहे थे कि आखिर लोक तंतर के मंदर में ऐसी भाशा का इस्तेमाल क्यों किया गया और अगर हुआ तो आखिर उस पर आक्शन क्यों नहीं हुआ एक तरफ बीजेपी से हमारे साथ में आज अनिल जी जुड़े अनिल जी ने कहा कि दोनों का आपसी विवाद भी हो सकता है सवाल है कि क्या संसद आपसे विवाद के निप्तारे के लिए है या हमारे आपके आम जनता के मुद्दों पर विचार विमर्श और बातचीत के लिए है ये एक बड़ा मुद्दा है अब देश चाहता है कि उस शक्स पर सक्स सक्त कारवाई की जाए जिस शक्स ने लोकतंतर क मंदर में गाली जैसे शब्दों का अस्तमाल किया है लोगतंत्र की गरिमा को लोगतंत्र की मरियादा को तार-तार किया है जब तक उस शक्स पर आक्शन नहीं होता तब तक देश उस शक्स को और उस शक्स का समर्थन करने वाले लोगों को कभी भी माफ नहीं करेगा मंधन में आज उतना ही आप देखते रहे हैं के न्यूस इंडिया नमस्कार